हेलो बच्चो, बच्चो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा हमारे इंडियन एकनॉमिक डवलप्मेंट के चेप्टर वन के कुछ एकनॉमिक टाइम लाइन्स सबसे पहला 1793 जिसमें इंट्रोड्यूस हुआ जमीनदारी सिस्टम इसके बाद 1813 जिसमें आया कमर्शलाइजेशन ओफ एग्रिकल्चर इसके बाद 1818 जिसमें भारत की पहली cotton textile mill open हुई देन 1837 modern postal services की शुरुवात हुई इसके बाद 1850 introduction of railways in India इसके बाद 1851 introduction of electric telegraph in India देन 1854 में पहला bridge establish हुआ जिसने बॉम्बे और थाने को जोड़ा 1855 first jute mill opened in India इसके बाद 1869 opening of Swiss canal देन 1881 सभी जानते होंगे first census of India इसके बाद 1907 incorporation of Tisco next 1921 year of great divide year of great divide का मतलब 1921 से पहले stage 1 थी demographic condition and 1921 के बाद stage 2 में हम enter कर गए थे 1932 Tata Airlines established in India 1945 Telco incorporated in India and last 15th August 1947 India got independence तो ये थे बच्चों हमारे chapter 1 के कुछ important timelines I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो और कुछ आपका chapter 1 का revision हो गया हो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में all the best